स्वागत है आपका। आइए आज हम लोग देखेंगे कि SBI बैंक के नए ATM कार्ड को कैसे Activate करते हैं और उसका पिन कैसे जनरेट करते हैं। तो सबसे पहले हम अपने फ़ोन का ब्राउज़र खोल लेंगे, फिर सर्च बॉक्स में जाके SBI टाइप करके सर्च करेंगे। सर्च करते ही हमारे सामने जो सरफेस आएगा उसमें से दूसरा ऑप्शन रहता है लॉगिन का, उस पर टैप करेंगे, जिससे कि डायरेक्ट हम लोग SBI के वेबसाइट पे चले जाएंगे लॉगिन वाले पेज पे। फिर वहाँ पे दिखेगा कंटिन्यू टू लॉगिन। यहाँ देखिए कंटिन्यू टू लॉगिन पे मैं टैप करने के बाद अगला सरफेस जो आएगा उसमें आपसे पूछेगा आपके नेट बैंकिंग आईडी का यूज़र नेम, password दोनों सही सही आप अपना डाल लीजिए। ऊपर वाले में यूज़र नेम डालना है, उसके नीचे password डालना है, फिर उसके नीचे कैप्चा डालना है। बिल्कुल सही सही डाल के आप लॉगिन कर लीजिए। लॉगिन करेंगे तो आपके अकाउंट का एक्सेस यहाँ पे खुल जाएगा। मतलब यानी कि यहाँ से आप अपने अकाउंट का सारा एक्सेस कर सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें आप कर सकते हैं अकाउंट से रिलेटेड। तो देखिए हम लोग यहाँ से अपना डैशबोर्ड खोलेंगे, जो कि SBI लोगों के ठीक नीचे लेफ्ट कॉर्नर पे थ्री लाइंस बनी हुई हैं, उस पर टच करते ही ऑप्शंस आएगा। ये देखिए इसमें से हम लोग ई सर्विसेज पे टैप करेंगे। ई सर्विसेज पे क्लिक करते ही अगला सरफेस जो आएगा उसमें काफ़ी सारे ऑप्शंस रहते हैं, लेकिन हमें क्या करना है, हमें सिर्फ ATM से रिलेटेड चीज़ें करनी है। तो हम सबसे पहला वाला ये देखिए यहाँ पे ATM कार्ड सर्विसेज, इस पे टैप करेंगे। फिर इसके बाद जो पेज खुलेगा उसमें ATM कार्ड से रिलेटेड सारा रहता है। इसमें से हम लोग देखेंगे, देखिए यहाँ पे है ATM card pin generated and ATM card new ATM card activation. तो हमें क्या करना है, पहले हम लोग अपनी ATM कार्ड को Activate करेंगे, उसके बाद पिन जनरेट होता है। तो सबसे पहले हम लोग न्यू ATM पिन कार्ड पे एक्टिवेशन पे टैप करेंगे। फिर नेक्स्ट पेज जो खुलेगा उसमें डालना होता है हमारे ATM कार्ड के ऊपर 16 अक्षर का जो 16 डिजिट का नंबर होता है, ATM कार्ड नंबर, वो डालना होता है। तो ऊपर वाले में डालेंगे बिल्कुल सही सही, फिर नीचे वाले में री इंटर करेंगे, फिर सबमिट कर देंगे। सबमिट करते ही हमारे सामने कंफर्मेशन वाला पेज खुलेगा। आप एक बार मिला लीजिए, आपका अकाउंट नंबर ये है और कार्ड नंबर फर्स्ट फोर डिजिट और लास्ट फोर डिजिट दिया रहता है इसमें, उससे आप कंफर्म कर दीजिए। कंफर्म करते ही आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा। तो यहाँ पे हम ओटीपी डाल के कंफर्म करेंगे। कंफर्म करते ही हमारे सामने ये देखिए लिखा हुआ आ गया ATM card has been activated successfully, यानी कि अभी आपका ATM कार्ड Activate हो गया है। ठीक है, तो Activate करने के बाद हम फिर से जाएंगे ई सर्विसेज पे। ई सर्विसेज पे जाने के बाद अब देखिए फिर से खोलेंगे ATM card services. ATM card services में अब देखिए Activate तो हमने कर लिया अपना पिन।
अब हमें करना है अपना पिन जनरेट, तो ATM पिन जनरेशन वाले ऑप्शन पे टैप करेंगे। इस पे टैप करते ही हमारे सामने अगला सरफेस जो आएगा उसमें दो ऑप्शंस पूछते हैं। पहला पूछेगा यूजिंग वन टाइम password, यानी कि ओटीपी के थ्रू करना चाहेंगे या प्रोफाइल password के थ्रू करना चाहेंगे। तो सिंपल सा तरीका है, हमें ओटीपी वाला ज़्यादा सहज लगता है, ओटीपी पे टिक करेंगे। फिर एक हमारे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे फिर से एक ओटीपी आएगा। ओटीपी बिल्कुल सही सही अपने बॉक्स में डाल लेंगे, वन टाइम password वाले बॉक्स में। फिर ओटीपी डाल डाल के सबमिट कर देंगे। सबमिट करते ही अगले पेज पे हमसे पूछेगा कि देखिए क्या आपका यही अकाउंट नंबर है जिसका ATM पिन आप जनरेट करना चाहते हैं। तो चेक बॉक्स में टिक करके हम कंटिन्यू कर देंगे। कंटिन्यू करने के बाद हमारे इससे पहले पिछले वाले जितने भी ATM कार्ड थे सबके आ जाएंगे नंबर। तो इसमें से आपको उसी चेक बॉक्स में टिक करना है जिसका अभी आप करंट में पिन Activate कर रहे हैं। तो ये अपना मिला लीजिए, फर्स्ट फोर डिजिट और लास्ट चार फोर डिजिट दिया रहता है, इसमें से चेक बॉक्स में टिक करके आप जैसे ही सबमिट करेंगे तो आपके सामने जो अगला पेज खुलेगा उसमें हमसे ये पूछेगा कि आप अपने ATM कार्ड का password जो रखना चाहते हैं उसका उसका फर्स्ट टू डिजिट अपने मन से डाल लीजिए। इसमें जो भी आप ATM का password रखना चाहते हैं, तो हम अपने मन से इसमें दो डिजिट डालेंगे। तो मैंने देखिए यहाँ पे डाल दिया वन नाइन। तो उसके बाद उसके डालने के बाद हमें सबमिट कर देना है। सबमिट करते ही फिर से एक हमारे फ़ोन पे ओटीपी आएगा। एक्चुअली वो ओटीपी नहीं रहता है, जो हमने अभी टू डिजिट टू डिजिट का पिन बनाया अपने मन से अपने तरफ से, उसको छोड़ के देखिए ATM password होता है फोर डिजिट का, तो टू डिजिट हम लोगों ने बना दिया और बचा टू डिजिट वो बैंक अपने तरफ से भेजता है रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे। तो ये देखिए हमारे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे एक मैसेज आ गया फोर टू, देखिए दो डिजिट का रिक्वेस्ट लिखा है ना, ATM pin change request four two. तो इसी को मिला के जो हमने पहले बनाया था वन नाइन, अब बैंक ने मैसेज भेजा फोर टू, ये दोनों को मिला के वन नाइन फोर टू हमारे ATM कार्ड का password है। तो हमने यहाँ पे password डाल दिया। अब देखिए डालने के बाद ही हमारे स्क्रीन पे अगला सरफेस आ गया, new ATM pin number has been updated successfully, और मैसेज भी आ जाएगा। देखिए यहाँ पे मैसेज भी आ गया रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे, यानी कि आपका पे आपका नया ATM कार्ड जो था वो Activate भी हो गया और उसका password भी जनरेट हो गया। तो अब आप इस password से जाके अपने ATM कार्ड में चेक कर सकते हैं, ATM मशीन में जाके चेक करिए, ATM कार्ड लगाइए, आपका password सक्सेसफुली जनरेट हो गया है और ATM कार्ड भी Activate हो गया है। दोनों काम एक ही साथ हो जाता है online. तो thank you आपका जो आप वीडियो के लास्ट तक बने रहे। Thank you, thank you so much.